Hey, hello everyone. So let's have a today's uh, wall scroll review of a day. फटाफट करते हैं एंड uh, आज के रिव्यू में हम लोग civil services पे ज़्यादा फोकस करेंगे because I think computer science and NEET JEE में ऑलरेडी स्टेबलाइजेशन आ चुका है क्वालिटी में एंड एक्टिविटीज़ में। So will focus more on civil services ठीक है। ओके सो यहाँ देखो, यहाँ पर शिवांगी ने एक क्वेश्चन पोस्ट किया है। यहाँ पे जैसे जो क्यू लिखा है, I think इसकी ज़रूरत नहीं है शिवांगी, आप इसके बिना ही प्रकाश प्रदूषण से ही शुरू कर सकते हो क्वेश्चन को, because ये क्वेश्चन ही है। sookshmas में क्वेश्चन, एमसीक्यू सभी कुछ अलग-अलग ही रहते हैं, सो आप उसको अवॉइड कर सकते हो। आपके टैग सभी ठीक है, एनवायरमेंटल साइंसेस तक आपने मेंशन किया है। ये परफेक्ट टैग कॉम्बिनेशन है, civil services हो गया, upsc हो गया, मेंस हो गया, पीसीएस हो गया, एमपी बीपीएससी हो गया, नेट जेआरएफ भी है, ठीक है, एनवायरमेंटल साइंस। सो किस टैग हमेशा आपके ऐसे होने चाहिए कि किस किस एग्जाम से रिलेटेड वो क्वेश्चन है और किस सब्जेक्ट से रिलेटेड है। तो ये एक परफेक्ट टैग कॉम्बिनेशन है शिवांगी का। और इसमें लाइक यही है कि आप लोग जो है उसको रीयूज़ भी कर सकते हैं फ्रॉम रिसेंटली यूज टैग। तो यहाँ पे देखो एक और क्वेश्चन आया है, यहाँ पर, यहाँ पे हाँ सिर्फ इकोनॉमिक्स टैग ऐड है और इसमें दूसरे टैग भी होने चाहिए, लाइक किस एग्जाम से रिलेटेड है और वो सब। तो एक बार आप टैग मैच्योर कर लो, जैसे शिवांगी ने मैच्योर किए हुए हैं अपने टैग्स को। सो ये आपको रिसेंटली उस टैग से सेट करके, आ, वहाँ से सिलेक्ट करके एक बार में ही सेट कर सकते हो। जो भी आपको एक टैग चेंज करना है सब्जेक्ट वाइज, कुछ भी ऐसे जो इंपॉर्टेंट है उसको चेंज कर सकते हैं। Rest all will be set automatically to you. तो यहाँ पे मैंने सेट कर दिए हैं टैग्स आपके लिए। इसमें अगर आपको लग रहा है कोई और टैग भी आ सकता है तो उसको आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर साइंस के क्वेश्चंस तो ठीक आ रहे हैं। यहाँ पे देखो शिवांगी ने, अ, वीडियो नोट्स भी पोस्ट किए हैं, they are very good, thank you. PESA act, okay, इसमें भी देखो, अ, सब्जेक्ट टैग नहीं है, तो इसमें आप, अ, सोनम जैन ने पोस्ट किया है। तो आप जैसे जनरल साइंस है, है ना, अ, सॉरी जनरल स्टडीज़ है, उसको आप ऐड कर सकते हैं इस तरह के क्वेश्चंस में। और सब एक बार टैग, बस जैसे मैं बार बार बोल रहा हूँ, एक बार आप टैग मैच्योर करके एक किसी भी पोस्ट में जिस जिस एग्जाम से रिलेटेड वो, अ, क्वेश्चन हो सकता है, या फिर आपको पता ही है किस किस एग्जाम से रिलेटेड, अ, क्वेश्चन जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो वो किस और क्वेश्चन किस किस एग्जाम में आ सकता है, एक बार सेट कर दो एंड then after वहाँ से आप, अ, रिसेंटली उस टैग से सेट सेलेक्ट कर सकते हैं।
ई नोट्स काफ़ी अच्छे पोस्ट कर रहे हैं शिवांगी, सो इस तरह के ई नोट्स जो हैं वो काफ़ी आपको हेल्पफुल होने वाले हैं। तो फिर ठीक है, आज बस इतना ही रखते हैं। और बाकी ये टैक्स का तो जैसे मैंने एक्सप्लेन किया उस तरीके से अगर आप एक बार सेट कर लेते हैं तो नेक्स्ट ऑनवर्ड्स आप रिसेंटली यूज टैक्स से वहाँ से उसको सेट करके आराम से उसको यूज़ कर सकते हैं। Thank you.